जी कैसे हैं दोस्तों आज हम सोड़ा भाइकारव यानि के सोड़ा खुर्वनी इसको खुर्वे आम में नीखा सोड़ा भी कहते हैं इसके बारे में सबक्र जारिये के तौर पर वीडियो बना रहे हैं हर जगा आसानी से मिल जाता है आम तोर पर हाटे में खमीर पैदा करने के लिए इस्तमाल किया जाता है ये बतौर दवा भी कई बिमारियों में दिया जाता है और बहुत मुफीद साबत होता है इलाज बाइस्तमाल के लिए अगर जिसम में बेचैन कर देने वाले खुश्की और खुजली हो ये जिसम पर पत्ती यानि के छपाकी निकलाती हो और इसकी जलन और खुजली हो म्रीज बेचैन हो तो सोड़ा बाईकारत एक ग्राम पानी अदा कप में मिलाता रुई से लग अगर बतन का कोई हिस्सा आग या पानी से जल जाए तो सोड़ा जली हुई जगा पर लगाया जाए या थोड़ा पानी मिलाकर लेप कर दिया जाए तो फॉरन जलन दूर हो जाएगी दांतों में दर्द रहता हो या कोई दांत गल सड़ गया हो और इसकी वज़ा से सर में दर्द रहता हो दोनों सूरतों में यानि कि मिठा सोड़ा या सोड़ा बाईकारत तीन ग्राम आदा कप पानी में हल करके उलियां की जाए अराम आजाएगा कभी कभी खांसी का भी सबब मिदा की खराबी होती है ऐसी हालत में सोड़ा बाईकारत तीन ग्राम पानी दो कप में मिला कर एक एक घुंपलाएं यहां तक कि दो घंटे में पानी खतम हो जाए दो तीन घंटे के बाद फिर ऐसा ही करें चंद बार ऐसा करने से खांसी दूर हो जाएगी इंशाला अगर मेड़े में तजाबियत बड़ी हुई हो जिसकी अलामते कुछ यूँ है कि खाना खाने के बाद कलेजर जलने लगता है कभी कभी इसके साथ सीना में भी जलन होने लगती है कभी ड़कारे आती है पेड़ हो जाता है और कभ्स की शकायत हो जाती है इसके अलावा खाली पेड़ में दर्द होने लगता है इस सुर्ट में सोड़ा बाइकारब एक ग्राम जंजबील यानि सुड़ अदा ग्राम बारी पीसका पानी से दें अगर जरूरत हो तो दो खेंटे बाद एक फ्राब और दे सकते हैं इंशालला अराम हो जाएगा सुड़ा बाइकारब का मुझीद मरकब जानिए सुड़ा बाइकारब एक ग्राम मुशाद़ ठीकी आदा ग्राम को अरग को दीना आदा कप में मिला कर देने से मुझीद जानिए सुड़ा बाइकारब एक ग्राम बादियान धनिया खुश्क हर एक दो ग्राम बारी किसा हुआ तीनों को मिलाकर खाना खाने के बाद पानी से में दोनों वक्त पर इसी मिकदार में इस्तमाल करें मुझकुरा अलामाद मेदे की के लिए इंतहाई मुझीद है अगर खून में तजाबियत बढ़ जाए और इसकी वज़ा से सुखी खुजली इतनी ज्यादा के मुरीज खुजलाते खुजलाते परिशान हो जाए तो इस हालत में सोटा बाइकारब एक ग्राम अदा कब पानी में हल करके दिन में चार बार दें और पिचास करम सुखा एक बाल्टी में मलाकर मुरीज को नहलाएं अगर तेजाबियत के बढ़ जाने से खुड़े पिच्छा निकल रही हो तो इस सुरत में भी यही पाइदा अमल रहेगा अहत्याद के लिए थोटा बाइकारब को थोड़ी थोड़ी मिकदार में बार बार इस्तमाल पराना चाहिए ज्यादा मिकदार में लेने से पाइदा की बुजाए नुक्सान तोंचता है अल्ला ताला हम सब्सक्ता हामियो नासर हकीम रहे खालब खालब मौकाना चौक खाहिए उल्ला गुदान जिल्ला उपाड़ा शेर करता है